SK Study Point में आप सभी का स्वागत है। आप प्लेलिस्ट में जाइए SK Study Point Siliguri के, और प्लेलिस्ट में जाकर क्लास वाइज या सब्जेक्ट वाइज प्लेलिस्ट को चुनिए और स्टडी कीजिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। Thank you. Welcome to SK Study Point Siliguri. इस वीडियो में आप CLASS 8 EnvironmentScience या परिवेश परिचय का Part 2 को देखने जा रहे हैं। जी हाँ, Part 2। जैसा कि आप जानते हैं, CLASS 8 का पीपी परिवेश परिचय लाइफ साइंस और फिजिकल साइंस से मिलकर बना हुआ है। तो इस Model Activity Task में आपके पास लाइफ साइंस के और फिजिकल साइंस के क्वेश्चंस दिए गए हैं। कुल 6 क्वेश्चन हैं। पहला 3 है फिजिकल साइंस से और, और अंतिम 3 जो है वो लाइफ साइंस का क्वेश्चन है। तो चलिए बिन समय गंवाए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, जमीन से 6 फुट ऊपर एक कॉपी का पेज एवं एक सिक्के को एक साथ छोड़ने पर कौन सबसे पहले जमीन पर गिरेगा, ऐसा क्यों हुआ, व्याख्या कीजिए। तो देखिए, आप एक्सपेरिमेंट पढ़ चुके हैं जिसमें एक कॉइन और एक फेदर को लेकर वैक्यूम में, जहाँ पे हवा नहीं है, निर्वात में एक साथ में गिराया जाता है, तो एक ही साथ में दोनों ज़मीन पर या फिर सतह को स्पर्श करता है। इस एक्सपेरिमेंट को आप जान चुके हैं। क्यों? क्योंकि घर्षण और वायु का जो गति का प्रभाव या वायु का प्रभाव जो होता है वो नहीं होता है वैक्यूम में बोलकर। किंतु जब हवा की उपस्थिति में किसी भी चीज़ को गिराई जाती है तो उस पर घर्षण और वायु का प्रभाव पड़ने के कारण से जो सबसे भारी होगा वही सबसे जल्दी धरती को स्पर्श करेगा। तो इस क्वेश्चन में हम लोग देखते हैं, एक ही समय पर जमीन से 6 फीट की ऊंचाई से जब एक कॉपी का एक पेज तथा एक सिक्का को छोड़ने पर इन दोनों में से सबसे पहले सतह को या ग्राउंड को सिक्का स्पर्श करेगा। इसका कारण यह है कि घर्षण तथा वायु का प्रवाह सिक्का पर कम और पेज पर ज़्यादा होने से सिक्का पहले सतह को स्पर्श करता है, किंतु निर्वात में ये दोनों एक साथ ही सतह को स्पर्श करेंगे। अगर अभी तक आप SK Study Point Siliguri को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक और शेयर भी कर दीजिए। बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। देखते हैं, शीतकाल के समय प्लास्टिक के कंघी कोम से सूखे हुए बाल झड़ने, झड़, झाड़ने से या झाड़ने पर वह कंघी कागज के टुकड़े को अपनी तरफ आकर्षित करती है। कहने का मतलब है कि विंटर में या शीत ऋतु में, शीतकाल में या जाड़े में जब प्लास्टिक का बना हुआ कंघी से, कोम से हम लोग बाल, रूखे बाल या सूखे बाल को कंघी करते रहते हैं, झाड़ते रहते हैं, तो होता क्या है, कंघी को जब छोटे छोटे कागज़ के टुकड़े के पास में ले जाते हैं तो वह उसको आकर्षित कर लेता है। इसका साधारण सा कारण है कि स्थिर विद्युत जो होती है, स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी, वह उत्पन्न हो जाता है कंघी के दांतों में, जिसके फलस्वरूप कंघी कागज़ के छोटे छोटे टुकड़े को आकर्षित कर कर लेता है। ठीक है, तो चलिए हम लोग इसका आंसर बोर्ड पर देखते हैं। शीतकाल में रूखे बालों या सूखे बालों में कंघी करने के बाद कागज़ के टुकड़े के पास लाने पर कंघी कागज़ के छोटे छोटे टुकड़ों के द्वारा आकर्षित होते हैं। इसका कारण यह है कि कंघी को सिर के सूखे बालों से रगड़ने पर कंघी में स्थिर विद्युत उत्पन्न हो जाता है, जिसके फलस्वरूप कंघी कागज़ के छोटे छोटे टुकड़े को आकर्षित कर लेता है। आप सभी को यह वीडियो बहुत अच्छा लग रहा होगा। यह मॉडल टास्क को हम लोग देख रहे हैं, model activity task class eight science two part two या फेज टू का क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं। आप SK Study Point को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। क्वेश्चन नंबर थ्री में देखिए, गैसीय अवस्था में अणु की गति अवस्था के संबंध में आपको बताना है। अणुओं की जो गति होती है गैसीय अवस्था में उसके बारे में बताना है। तो देखिए, गैसीय अवस्था में अणु की गति कैसी होती है, कैसा होता है गति, अणुओं का गति, उसके बारे में पहला पॉइंट, गैस के अणु सर्वदा गतिशील अवस्था में रहते हैं। गैस में जो अणु होंगे वो कभी भी स्टैटिक नहीं होते हैं, स्थिर नहीं होते हैं, गतिशील अवस्था में होते हैं। दूसरा पॉइंट, गैस के अणु संवेग से गमन करते रहते हैं, मतलब उनकी जो वेग होती है एक फिक्स्ड वेग से चलते रहते हैं, ऐसा नहीं कि स्थिर हो गया। गैस के अणु पात्र के दीवारों से टकराते रहते हैं। जिस पात्र में रखे जाएंगे गैस को, उस गैस के पात्रों को, पात्रों के दीवारों को टकराते रहते हैं, उस पर टकराते रहते हैं। ठीक है, ये तीन पॉइंट लिख लीजिएगा, काफ़ी है मेरे मेरे हिसाब से तीन पॉइंट लिख लेना काफ़ी है। क्वेश्चन नंबर फोर में आ गए हैं। फोर नंबर में प्राइमर्डियल यूट्रिकल क्या है दिया हुआ है। देखिए, प्राइमर्डियल यूट्रिकल पूर्ण विकसित खाली जीवित कोशिका में या कोशिका के प्रोटोप्लाज्मिक स्तर के क्षेत्र को कहा जाता है। वास्तव में यह कोशिका भित्ति का बाह्यतम साइटोप्लाज्मिक स्तर है। यह नाम एक जीव विज्ञानी बायोलॉजिस्ट द्वारा दिया गया था, जिसने पहली बार कोशिका के अंदर प्रोटोप्लाज्म की उपस्थिति को देखा था। ठीक है, तो इतना लिख लीजिएगा, इसका आंसर हो गया। अब क्वेश्चन नंबर पांच को देखते हैं।
मनुष्य के लाल रक्त कोशिकाओं या कणिकाओं आरबीसी का आकार कैसा होता है और इस आकार के कारण उसे क्या सुविधा है, यह बताना है या क्या भूमिका है, इसको लिखना है। देखिए, मनुष्य का आरबीसी का आकार जो होता है वो गोल या बाइकनकेव होता है, ठीक है, द्वि अवतल होता है, ठीक है। इसकी क्या भूमिका होती है? इसका जो द्वि अवतल शेप जो होता है उसके कारण से आरबीसी को क्या फायदा होता है, यह बताना है। तो आरबीसी का यह आकार जो होता है जिसके कारण अंगों एवं ऊतकों को ऑक्सीजन पहुंचाने के लिए छोटे-छोटे वाहिकाओं या नलिकाओं के माध्यम से छलनी करने की क्षमता। SK Study Point Siliguri के साथ जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद कर रहा हूँ आपको क्लास एट का model activity task two phase two अच्छा लग रहा होगा। अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you very much. हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स को दे-, देखते हैं। गोल्जी बॉडी की रचना और उसके कार्य के विषय में लिखना था। तो डायग्राम आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, डायग्राम देख लीजिए। आप चाहें तो इसमें गोल्जी बॉडी की रचना के बाद में डायग्राम भी बना के दिखा सकते हैं, ना बनाएंगे तो भी चलेगा। तो देखिए रचना, गोल्जी बॉडी का निर्माण अपने चपटी थैलीनुमा रचनाओं द्वारा होता है जिसे सिस्टर्नी कहते हैं। या आप नहीं लिखिएगा तो भी होगा। चपटी थैलीनुमा रचनाओं द्वारा मिलकर होता है, इतना लिख लीजिएगा काफ़ी है। गोल्जी बॉडी का कार्य क्या है? इसका कार्य कोशिका के अंदर विभिन्न पदार्थों का स्राव कराना है। तो उम्मीद कर रहा हूँ आपको यह वीडियो बहुत ही फ्रूटफुल रहा होगा आपके लिए। Thank you very much for SK study. जो आपको बहुत अच्छा लगा होगा और यह वीडियो फ्रूटफुल वीडियो बना होगा। कमेंट बॉक्स में जाकर आप कमेंट लिखिएगा ताकि पता चले कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। Thank you very much for watching us.